Hello guys, this is Bhushangayakwad again. आप सभी का स्वागत है फिर एक बार इस नए video lecture में। दोस्तों, इस video lecture में हम डिस्कस करने वाले हैं प्रोडक्शन ऑफ antibiotics के बारे में, ठीक है। तो antibiotics का प्रोडक्शन भी हम microorganisms के मदद से कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन इसकी डिस्कवरी कहाँ हुई ये सारी चीज़ें हम पहले डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो व्हाट आर antibiotics? Antibiotics क्या होता है पहले ये समझते हैं। Antibiotics में दो चीज़ें, दो वर्ड इंक्लूडेड है। एक है एंटी, एंटी का मतलब होता है अगेंस्ट, अगेंस्ट, ठीक है, और अगेंस्ट मतलब अपोजिट में, ठीक है, किसके? तो बायोस मीन्स, बायो एक वर्ड है, बायो मीन्स लाइफ, ठीक है, बायोटिक यानी लाइफ, बायो यानी लाइफ, ठीक है। तो लाइफ के अगेंस्ट में ये काम करती है, लेकिन यहाँ पे अगेंस्ट का मतलब ये किसके रेफरेंस में है, तो micro organism, disease causing micro organisms के अगेंस्ट काम करती है। It, it works, it works against, against disease causing, disease causing microbes, ठीक है। तो डिजीज कॉजिंग Microbes के अगेंस्ट ये काम करती है, ठीक है, Microbes. तो इसको हम antibiotic बोलते हैं। Antibiotics are the chemical compounds which works against the disease causing microbes, ठीक है। तो antibiotics ये केमिकल कंपाउंड्स होते हैं जो कि वर्क करते हैं against disease causing micro organism, mainly bacteria, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं who invented first antibiotic. First antibiotic के बारे में समझते हैं कि फर्स्ट antibiotic किसने इन्वेंट की, ठीक है। फर्स्ट antibiotic, फर्स्ट antibiotic हमारे पास इन्वेंट करने वाले साइंटिस्ट थे डॉक्टर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, ठीक है। तो इनका नाम हम यहाँ पे रेड कलर के मार्कर से लिखेंगे ताकि बहुत अच्छे से आपको विजिबिलिटी मिले। तो यहाँ पे ये जो डॉक्टर थे doctor Alexander Fleming, Alexander Fleming नाम के साइंटिस्ट थे, ठीक है। तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग अपने लैब में स्टेफाइलोकोकस के साथ वर्क कर रहे थे, वर्किंग ऑन, ठीक है, वॉज वर्किंग ऑन, वर्किंग, चलो इसको ब्लैक से लिखते हैं, working on staphylococcus, staphylococcus coccus bacteria, ठीक है। तो ये अपने लैब में स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया पे वर्किंग कर रहे थे, ठीक है, और उन्होंने एक दिन कल्चर एज इट इज छोड़ दिया। तो ही found that a mould grown on a culture, ठीक है, फाउंड मोल्ड, मोल्ड यानी fungi, growth on culture, on culture controlling the growth of bacteria. उन्होंने देखा कि वो बैक्टीरिया की ग्रोथ को कंट्रोल कर रही थी, controlling growth of, growth of bacteria. मतलब क्या हुआ देखो, मतलब यहाँ पे एक्सपेरिमेंट क्या हुआ, एक्सपेरिमेंट ये हुआ कि डॉक्टर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने बैक्टीरिया के लिए एक कल्चर बनाया, ठीक है, ये बैक्टीरिया के लिए एक कल्चर बनाया डॉक्टर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, ठीक है। इस कल्चर पे उन्होंने क्या किया, इस कल्चर पे उन्होंने स्टेफाइलोकोकस को ग्रो किया, ठीक है, मान लेते हैं ये ग्रीन कलर का स्टेफाइलोकोकस उन्होंने यहाँ पे ग्रो किया, ठीक है। तो स्टेफाइलोकोकस की ऐसी कॉलोनीज मिली बहुत सारी, इसको एक दिन के लिए छोड़ दिया आफ्टर वन डेज, ठीक है। तो इन्होंने देखा आफ्टर वन डे क्या हुआ, आफ्टर 24 आवर ऐसे ही छोड़ दिया खुला, तो उस पर मोल्ड की ग्रोथ हो चुकी थी, ठीक है। अब ये कल्चर एज इट इज हम बनाते हैं, ठीक है, तो मोल्ड की ग्रोथ हो चुकी थी और ये है मोल्ड, ठीक है, या ये हम इसके इस कलर से बनाते हैं, ये मोल्ड है, ये मोल्ड की ग्रोथ हो चुकी है। और जहाँ जहाँ मोल्ड की ग्रोथ हुई है वहाँ वहाँ बैक्टीरिया की ग्रोथ नहीं है, उससे काफ़ी दूर बैक्टीरिया की ग्रोथ है। तो बैक्टीरिया की growth are very away from the mould, तो जहाँ जहाँ मोल्ड की ग्रोथ हुई है वहाँ वहाँ बैक्टीरिया की ग्रोथ नहीं हुई। तो इससे ये पता चलता है कि मोल्ड कोई एक केमिकल सिक्रीट करता है, mould is secreting some chemical which is resisting the growth of bacteria. तो यहाँ से उन्होंने एक कंक्लूजन निकाला और नीचे इसको लिखते हैं हम, ठीक है। तो concluded, concluded mould, mould secreting, secreting some chemical, some chemical, चलो दो मिनट इसको थोड़ा सा ऊपर कर देते ताकि हमको समझने में थोड़ा आसानी हो जाए, ठीक है। तो उन्होंने बोला, कंक्लूड किया mould secreting some chemical, chemical, ठीक है, which, which resisting, resisting growth of, growth of bacteria. तो उन्होंने देखा कि मोल्ड एक केमिकल सिक्रीट कर रहा है जो कि रेजिस्ट कर रहा है द ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया, ठीक है। तो यहाँ पे समझ में क्या आया, देखो फिर एक बार समझते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने दो क्वेश्चन को डील किया। सबसे पहला question, what are antibiotics? Anti means against होता है, बायो मींस लाइफ होता है। तो किसके अगेंस्ट में ये वर्क करता है? It work against a disease causing microbes. तो ये डिजीज कॉजिंग Microbes के अगेंस्ट काम करता है, मतलब डिजीज कॉजिंग Microbes को ग्रो होने नहीं देता, ठीक है। तो इसको फर्स्ट antibiotic को डिस्कवर किसने किया था? डॉक्टर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग नाम के साइंटिस्ट ने किया था, ठीक है। He was working on staphylococcus bacteria, वो एक स्टेफाइलोकोकस नाम के बैक्टीरिया पे वर्क कर रहे थे जो डिजीज कॉजिंग है बेसिकली, ठीक है।
तो उन्होंने देखा ही found mould growth on a culture. कुछ एक दिन बाद उन्होंने देखा कि मोल्ड की ग्रोथ हुई है कल्चर पे, ठीक है, जिसमें वो बैक्टीरिया की ग्रोथ को रेजिस्ट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे controlling the growth of bacteria, ये it was controlling the bacterial growth, ठीक है। और उससे उन्होंने कंक्लूड किया, concluded mould secreting some chemical, mould जो है वो कुछ केमिकल सिक्रीट कर रही है जिसके वजह से बैक्टीरिया की ग्रोथ रेजिस्ट हो रही है, ठीक है, बैक्टीरिया की ग्रोथ नहीं हो पा रही है। तो पहले हमने देखा कि यहाँ पे बैक्टीरिया की बहुत ज़्यादा ग्रोथ थी इस एरिया में, लेकिन जैसे ही मोल्ड ग्रो हुई, ठीक है, जैसे ही हमने देखा कि ये जो है ये, ठीक है, दो मिनट, तो ये जो है ये जैसे ही मोल्ड ग्रो हुई, जैसे ही मोल्ड ग्रो हुई तो उन्होंने देखा कि भाई बैक्टीरिया की ग्रोथ जो है वो कम हो गई, कंट्रोल हो गई, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये मोल्ड कौन सी थी, उन्होंने उस केमिकल को नाम दिया पेनिसिलिन, जिसके वजह से बैक्टीरिया की ग्रोथ कंट्रोल हुई, ठीक है। Concluded mould secreting some chemical, that chemical was named as penicillin. तो उस केमिकल को नाम दिया गया, ठीक है, that chemical, that chemical, chemical named as, named as penicillin, penicillin, ठीक है, because it was produced by a mould Penicillium notatum, ठीक है, since, since it was produced from, produced from a mould Penicillium notatum, ठीक है, पेनिसिलियम नोटाटम, पेनिसिलियम, पेनिसिलियम, दो मिनट, पेनिसिलियम नोटैटम, ठीक है। तो हमने यहाँ पे बोला कि ये जो मोल्ड है इसको नाम दिया गया, इसको इस, इससे जो केमिकल सिक्रीट हुआ उसको नाम दिया गया, तो पेनिसिलिन नाम दिया गया। क्यों दिया गया? बिकॉज ये जो है मोल्ड कौन सा था, मोल्ड कौन सा था, मोल्ड हम बोल रहे हैं पेनिसिलियम था, पेनिसिलियम नोटैटम, ठीक है। और ये आपको याद होना चाहिए, नीट में पूछा जाता है कि पेनिसिलियम सबसे पार, पहली बार जो डिस्कवर हुआ वो कौन से पेनिसिलियम की वैरायटी से हुआ, तो पेनिसिलियम नोटैटम, ठीक है। और फिर ये डिस्कवर हुआ कि ये जो है केमिकल जो इसने बनाया उसको नाम दिया गया पेनिसिलिन, उसको क्या नाम दिया गया, पेनिसिलिन, ठीक है। तो इसको नाम दिया गया पेनिसिलिन, ठीक है, that chemical is named as penicillin. तो ये था हमारा पूरा पूरा हिस्ट्री। अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो प्लीज़ टेक द स्क्रीनशॉट। दो मिनट थोड़ा सा इसको छोटा कर देते हैं, ठीक है, ताकि आपके पूरे स्क्रीन में आ पाए। हाँ, तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। इसके अलावा अब हम थ्योरी पे बात करते हैं, ठीक है। तो हम बोल रहे थे भाई antibiotics क्या है वो हमने समझ लिया। Antibiotics को पहले प्रोड्यूस किसने किया वो हमने देख लिया, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। Antibiotics are probably the most important group of compound synthesized by industrial production, ठीक है। तो बहुत बहुत इसेंशियल कंपाउंड्स होते हैं ये जो कि इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में बनाए जाते हैं microorganisms को यूज करके, ठीक है। अब इसके बाद ये जो भी थ्योरी है ये इतनी काम की नहीं है, बट स्टिल इसको हम कवर कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे नेक्स्ट बोला है Microbes, microorganisms की मदद से बनाया जाता है, ठीक है। Most antibiotics are secondary metabolite, तो ज़्यादातर antibiotics अगेन सेकेंडरी मेटाबोलाइट होती है, मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म के काम की नहीं होती, ये हमारे काम में आती है, ठीक है। This have therapeutic importance, तो इनका थेरापेटिक इंपॉर्टेंस होता है, मतलब microorganisms को कंट्रोल करने में हेल्प करती है, बैक्टीरियल ग्रोथ को कंट्रोल करने में हेल्प करती है, मेडिकल ट्रीटमेंट में हेल्प करती है। These are produced in a small amount by certain microbes, तो बहुत ही कम अमाउंट में ये Microbes के द्वारा प्रोड्यूस किए जाती है, ठीक है, like bacteria, fungi, few algae, ठीक है। तो यहाँ पे बैक्टीरिया भी बनाते हैं antibiotics, फंजाई से भी बनती है और कुछ एल्गी से भी बनती है, ठीक है। Which inhibits the growth of other micro microbial pathogen, तो ये इनहिबिट करती है growth of other microbial pathogen, ठीक है। Therefore they are used in medicine, तो ये इसीलिए इसको मेडिसिन में यूज किया जाता है as an antibiotics, antibacterial and antifungal, ठीक है। तो एंटीफंगल यानी फंगस की ग्रोथ को कंट्रोल करने के लिए, बैक्टीरिया की ग्रोथ को कंट्रोल करने के लिए हम antibiotics को यूज करते हैं। Antibiotics के वजह से बहुत सारे डिजीजेस को कंट्रोल किया जा चुका है आज तक, जैसे कि प्लेग, वूपिंग कफ जिसको हम काली खांसी बोलते हैं, ठीक है, डिप्थेरिया, लेप्रोसी जिसको कुष्ठ रोग बोला जाता है, एटसेट्रा। तो ये सारे डिजीजेस को कंट्रोल किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो मैंने अभी तक बताई है नीट पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। इस पूरे चैप्टर में से अगर आप बोलो कि नीट के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन सा है, तो वो अगर मैं बोलूँगा तो antibiotics वाला ये जो टॉपिक है ये नीट पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा M H T C E T point of view से भी ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये आपको हमेशा याद रखना है, ठीक है। इसमें आपको ये जो जितनी भी हमने हिस्ट्री पढ़ी, ठीक है, उसकी डिस्कवरी के बारे में कि सबसे पहली बार किसने डिस्कवर किया, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने antibiotics को। कहाँ डिस्कवर किया, पेनिसिलियम नोटेटम से डिस्कवर किया, ठीक है, याद होना चाहिए, ठीक है। किस बैक्टीरिया पे वर्क कर रहा था, स्टेफाइलोकोकस पे वर्क कर रहा था। ये सारी चीजें हमको याद होनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा हम बात करेंगे कि कैन antibiotics किल वायरसेस, तो वायरसेस को antibiotics किल नहीं कर सकती, ठीक है। वायरसेस के लिए कोई पर्टिकुलर ट्रीटमेंट अभी तक अवेलेबल नहीं है, ठीक है। वायरसेस के वजह से जो इन्फेक्शन होता है उसमें फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी होता है आगे, ठीक है, तो उसमें हम antibiotics लेते हैं। आजकल जो भी हम देखते हैं कि कोरोना के कंडीशन में कुछ antibiotics हमको दी जाती है, जैसे एजिथ्रोमाइसिन, ठीक है, जो कोरोना पेशेंट होता है। तो antibiotic वायरस को किल नहीं करती, ये किल करती है बैक्टीरिया को, कि वायरस से जो इन्फेक्शन हुआ है उसके ऊपर बैक्टीरिया का इन्फेक्शन ना हो जाए, इस वजह से ये बैक्टीरिया को खत्म करने में हेल्प करती है, ठीक है। तो वायरसेस को antibiotics किल नहीं करती, ठीक है। Next, some common antibiotics and their microbial sources. ये कुछ कॉमन antibiotics है और कुछ उनके माइक्रोबियल sources है जो कि आपको याद रखना है। तो इसको याद रखने की भी एक ट्रिक है, वो ट्रिक हम अभी डिस्कस करेंगे। तो देखो, पहला है क्लोरोमाइसिटीन, दूसरा है एरिथ्रोमाइसिन, तीसरा है पेनिसिलिन, चौथा है स्ट्रेप्टोमाइसिन, ग्रेसियोफुल्बिलिन, इसके अलावा बैक्टीरियोसाइ-, बैक्टीरि-, बैक्टीरी क्या है ये, बैसिट्रेसिन, सॉरी, ठीक है, बैसिट्रेसिन है, और लास्ट में ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन एंड टेरामाइसिन। तो ये आप, हमारे पास कुछ इतनी antibiotic, antibiotics है और ये इनके sources है, ठीक है, कि कौन कौन से Microbes से ये बनती है। तो इसको याद कैसे करेंगे, तो हम इसको याद करने के लिए ट्रिक यूज़ करेंगे, पूरा table याद हो जाएगा हमको। पहले ट्रिक हम यूज़ करेंगे चल, C H A, C H L for चल, ठीक है, ई आर वाई एरी, एरी एक नाम की, एरी नाम की मान लेते हैं एक लड़की है, तो हम बोलेंगे चल एरी, ठीक है। पेन, पेन यानी पी ई एन पेन, ठीक है, दिस इज पेन, ठीक है, चल एरी पेन। स्ट्रेप्टोमाइसिन से हम लेंगे स्ट्राइप, स्ट्राइप के जगह हम बोलेंगे fight, pen stripe pen fight, खेलते हैं ना हम लोग क्लास में, पेन फाइट पेन, पेन स्ट्राइप, ठीक है। ग्रीसियोफुल्विलिन, ग्रीसियोफुल्विन से हम बोलेंगे भाई घरी, घरी यानी घर, ठीक है, घर। तो क्या हो गया अभी तक, चल एरी पेन फाइट, फाइट के जगह स्ट्राइप भी बोल सकते हो आप, पेन स्ट्राइप हाँ खेलेंगे, चल एरी पेन स्ट्राइप खेलेंगे, यहाँ तक हो गया, ठीक है। या फिर, या फिर हम बोलेंगे घर जाएँगे, घर जाके बैठेंगे, ठीक है, बैठेंगे, दैट इज बी ए, बैठेंगे हिंदी के लिए। मराठी में अगर आपको आता हो, आता होगा तो घर ही जाऊन बसू, ठीक है, बसू फॉर बैसी, बैसीट्रेसिन, ठीक है, तो घर पे बैठेंगे, बैठेंगे से बी ए, ठीक है, और या फिर बसू, ठीक है। फिर ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन, घर ही जाऊन बसू, या फिर साइकिल चलाएँगे, ठीक है, या फिर साइकिल चलाएँगे, या फिर टेरेस पे जाएँगे, ठीक है। तो हम एक लड़की को बोल रहे हैं, मान लो दो छोटे-छोटे बच्चे हैं, एक बच्चे का नाम एरी है, एक लड़की का नाम एरी है, तो एक लड़का दूसरे लड़की को बोल रहा है कि भाई चल एरी, पेन स्ट्राइप खेलेंगे, पेन फाइट खेलेंगे, या फिर घर जाके बैठेंगे, ठीक है, साइकिल चलाएँगे, या टेरेस पे जाएँगे, ठीक है। तो ये आपको ट्रिक याद रखनी होगी। चलो मैं यहाँ पे लिख के बता देता हूँ। तो ट्रिक क्या होगी हमारी, ट्रिक होगी चल एरी, ठीक है, चल एरी पेन स्ट्राइप खेलेंगे, stripe for Streptomyces, pen stripe खेलेंगे, ठीक है, खेलेंगे, या फिर, या फिर ये, ये जो है ये वाला पॉइंट कोई काम का नहीं है, ठीक है, या फिर, या फिर घर जाएँगे, ठीक है, या फिर घर जाएँगे, ठीक है, साइकिल चलाएँगे, साइकिल चलाएँगे, ठीक है, या फिर, या फिर टेरेस पे जाएँगे। तो ये नेक्स्ट क्या हो गया हमारा, या फिर दो मिनट, या फिर, या फिर टेरेस पे जाएँगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा ट्रिक। तो हमने क्या बोला, चल एरी पेन स्ट्राइप खेलेंगे, या फिर घर को जाएँगे, साइकिल चलाएँगे, या फिर टेरेस पे जाएँगे। तो इससे हमारा पूरा पूरा ये table याद हो गया। चलो, तो इसमें हमको क्या-क्या चीज़ें जो है वो काम में आने वाली है। देखो मतलब ये ट्रिक में क्या-क्या चीज़ें काम आएगी और क्या-क्या चीज़ें फालतू की है वो हम ज़रा समझ लेते हैं।
तो कौन कौन सी चीज़ें काम की है बोल रहे हैं हम? पहली चीज़ चल चल फॉर क्लोरोमाइसिटीन, एरिथ्रोमाइसिन, पेनिसिलिन, ठीक है। इसके अलावा हम बात कर रहे हैं स्ट्रेप्टोमाइसिन, खेलेंगे ये कोई काम का नहीं है, खेलेंगे या फिर, ठीक है, घर फॉर ग्रीसियोफुल्विन, ठीक है, जाएंगे कोई काम का नहीं है, साइकिल फॉर टेट्रासाइक्लिन, ठीक है, साइकिल चलाएंगे या फिर कोई काम का नहीं है, टेरेस टेरामाइसिन, ठीक है। तो ये हमारी antibiotics हो गई, ठीक है, ये हमारी antibiotics हो गई। चल एरी, ठीक है, पेन स्ट्राइप खेलेंगे, दो तीन पेन स्ट्राइप खेलेंगे, घर घर जाएंगे ग्रेसियोफुल्विन, ठीक है, चार पाँच छः और सात, टोटल सेवन antibiotics है। तो ये सेवन antibiotics हमको याद हो चुकी है, ठीक है। पूरा table याद कराऊँ कराऊंगा मैं, ठीक है। तो पूरा table याद हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, सात हो गया। अब इसको हम याद कैसे रखेंगे कि भाई ये ये जो है ये कैसे याद रखेंगे, इनके क्लोरोमाइसिटिन के लिए स्ट्रेप्टोमाइसिन है, इरिथ्रोमाइसिन के लिए स्ट्रेप्टोमाइसिस इरिथ्रियस है, तो ये कैसे याद रखेंगे, ठीक है। तो इसकी भी ट्रिक बनाएंगे हम, यहाँ पे बोलेंगे चल वे, चल वे, या चल बे भी बोल सकते हो, चल बे। तो ये देखो क्लोरोमाइसिटिन स्ट्रेप्टोमाइसिन कॉमन है सभी में ऑलमोस्ट, ठीक है। तो देखो स्ट्रेप्टोमाइसिस, स्ट्रेप्टोमाइसिस, ठीक है, इधर भी स्ट्रेप्टोमाइसिस, तो ये ऑलमोस्ट कॉमन है। ये लास्ट में भी देखो स्ट्रेप्टोमाइसिस, तो आपको थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा कि स्ट्रेप्टोमाइसिस है, ठीक है। चल वे बोला तो स्ट्रेप्टोमाइसिस आएगा, स्ट्रेप्टोमाइसिस, ठीक है, या चल चल एस टी वे, ऐसा भी याद रख सकते हो, चल एस टी वे या चल एस टी बे, ठीक है। तो चल बे, चल बे यानी that is chloromycetin, chloromycetin जो है वो चल हो गया, बे फॉर वेंजुअली, स्ट्रेप्टोमाइसिस वेंजुअली, बे फॉर वे या बे, ठीक है, फॉर वेंजुअली, चल वे, चल वे, ठीक है। नेक्स्ट एरिथ्रोमाइसिन, एरिथ्रोमाइसिन के लिए स्ट्रेप्टोमाइसिस इरिथ्रियस, देखो इरी की इरिथ्रियस, इरिथ्रियस इरी, इरी इरी कॉमन है, एरी एरी कॉमन है, तो इरिथ्रियस याद हो जाएगा आपको, मेरे ख्याल से याद हो जाना चाहिए, ठीक है। स्ट्रेप्टोमाइसिस इरिथ्रियस, ठीक है, इरिथ्रोमाइसिन से इरिथ्रियस, स्ट्रेप्टोमाइसिस इरिथ्रियस। पेनिसिलिन का पेनिसिलियम तो कॉमन रहेगा, पेनिसिलिन का पेनिसिलियम कॉमन रहेगा, और इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में हम नोटैटम यूज नहीं करते, क्रीजोजिनम यूज करते, ठीक है। इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के लिए हम क्रीजोजिनम यूज करते हैं। तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, आ, पेन कैरी करेंगे हम, पेन क्या करेंगे, कैरी करेंगे क्रीजोजिनम, ठीक है, पेन कैरी करेंगे, पेन कैरी, ठीक है, क्रीजोजिनम फॉर कैरी, क्रीजोजिनम, ठीक है, कैरी फॉर क्रीजोजिनम, ठीक है। तो पेन कैरी करते हैं हम लोग साथ में जनरली जेब में, ठीक है। तो pen carry chrysogenum, pen carry chrysogenum, जेब में पेन को याद रखना, पेनिसिलिन बोला है तो पेनिसिलियम क्रीजोजिनम। तो पेनिसिलिन का एक फैक्ट याद रखो, पेनिसिलियम का एक फैक्ट याद रखो, पहली बार जो antibiotic डिस्कवर हुई थी वो पेनिसिलिन थी, फर्स्ट टाइम जो antibiotic डिस्कवर हुई थी वो थी पेनिसिलिन, ठीक है, पेनिसिलिन। लेकिन वो किससे डिस्कवर हुई थी, पेनिसिलियम नोटैटम, नोटैटम। लेकिन आज जो हम antibiotic बनाते हैं, पेनिसिलिन आज जो बनाते हैं, पेनिसिलिन, पेनिसिलिन जो हम बनाते हैं इंडस्ट्रियल लेवल पे, कौन से लेवल पे, इंडस्ट्रियल लेवल पे, इंडस्ट्रियल लेवल पे इंडस्ट्रियल पेनिसिलिन जो बनती है वो बनती है पेनिसिलिन, पेनिसिलियम क्रीजोजिनम से, पेनिसिलियम क्रीजोजिनम, ठीक है। तो ये हमारी ट्रिक हो गई, दैट इज पेन करेंगे कैरी, ठीक है, पेनिसिलियम कैरी, पेन कैरी करेंगे। स्ट्रेप्टोमाइसिन को हम याद करेंगे, दैट इज स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्रीशियस, ठीक है, एस टी एस टी घर ही चल, घर चलो। एस टी बोले तो हमारे इधर लाल कलर की बस होती है जिसको हम एस टी बोलते हैं महाराष्ट्र में, ठीक है। तो S T for S T bus, S T S T घर चलो, एस टी एस टी घर चलो, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आएगा S T, S T for streptomycin, ठीक है, और फिर यहाँ पे भी आएगा स्ट्रेप्टोमाइसिस यानी एस टी, ठीक है, और ग्रीशियस फॉर घर चलो, ठीक है, ग्रीशियस फॉर घर चलो, घर चलो। तो ये आपको ट्रिक थोड़ी सी याद करनी पड़ेगी, एस टी एस टी घर चलो, एस टी एस टी घर चलो, ठीक है, घर चलो for S T for streptomycin, ठीक है, और घर चलो फॉर दैट इज ग्रीशियस, ठीक है। ग्रीसियोफुल्विन, ये आपको ट्रिक याद करके रेगुलर बेसिस पे इसको रिवाइज करते रहना पड़ेगा, नहीं तो आप भूल जाओगे, ठीक है। नेक्स्ट ग्रीसियोफुल्विन, ग्रीसियो से हमने बोला था घर, ठीक है, घर में हमारे पेन है, घर में पेन है, पेन में पेन हम देखते हैं कि पेन में हम फिर से बोल सकते हैं कि पेन हमारे घर में ही है, ठीक है। तो इसको कैसे याद रख सकते हैं, घर में पेन है, घर में, घर में पेन है मेरा, घर में, घर में मेरा पेन है, घर में, ठीक है। तो ग्रीशियो पेन घर, ठीक है, ग्रीशियो पेन घर, ठीक है। तो इसको फिर से हम याद रखेंगे, दैट इज ग्रीसियो पेन घर, ठीक है। तो ग्रीसियोफुल्विलिन, पेनिसिलियम, ग्रीसियोफुल्विन, ठीक है, या घर घर भी याद रख सकते हो, सीधा घर घर, घर घर ग्रीसियोफुल्विनम, और पेनिसिलियम से होता है, ये थोड़ा सा आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। या फिर पेन घर पेन ऐसा भी याद रखते हो, पेन घर पेन घर, ठीक है, घर पेन घर, ठीक है। तो ग्रीसियोफुल्विलिन, पेनिसिलिन, ग्रीसियो, ग्रीसियोफुल्विन, फुल्विलम, तो नाम से ही ना-, नाम याद आ जाता है ना भाई, सिंपल सी बात है, ग्रीसियोफुल्विलिन, ग्रीसियोफुल्वुलम, चलो इसके भी ट्रिक की भी जरूरत नहीं है, ग्रीसियोफुल्वुलिन, ग्रीसियोफुल्वुलम, ठीक है। ग्रीसियोफुल्विन जो है वो ग्रीसियोफुल्वुलम से बनता है, कौन सा, पेन, पेनिसिलियम ग्रीसियोफुल्विलम, तो याद रखना है। बैसिट्रासिन को याद रखने के लिए ट्रिक बहुत जबरदस्त है। बैसिट्रासिन को अगर याद रखना है तो ट्रिक क्या है, दैट इज बैसिलस लाइकेनिफॉर्मिस, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या बोलेंगे, बैठ गई, बैठ गई या बस ली चीनी फॉर मी, ठीक है, एक चीनी लड़की है जो मेरे लिए बैठ गई, ठीक है। तो मराठी में बहुत ईजी है ये ट्रिक, बसली, बसली, बसली का मतलब होता है बैठ गई, बसली चीनी फॉर मी, फॉर मी, मेरे लिए बैठ गई, तो इससे पूरा नाम ही आ जाता है, बस से बैसिट्रासिन, ठीक है, बैसिट्रासिन, ठीक है, इसी से बैसिलस, ठीक है, लाइकेनिफॉर्मिस, ली से लाइकेनिफॉर्मिस, देखो ली फॉर लाई, चीनी फॉर चेनी, फॉर मी फॉर फॉर्मिस, पूरा नाम याद हो गया ना भाई, लाइकेनिफॉर्मिस, याद नहीं हुआ क्या, ठीक है, बस ली, ली चीनी फॉर मी, ठीक है, पूरा नाम याद हो गया, बैसिलस लाइकेनिफॉर्मिस, बैसिलस लाइकेनिफॉर्मिस, ठीक है। तो ये मराठी में हुआ, हिंदी में क्या बोलेंगे आप, बैठ गई चीनी फॉर्मी, तो इससे भी नाम याद हो जाएगा आपको, बैठ गई चीनी फॉर्मी, एक चीनी लड़की आपके लिए बैठ गई, ठीक है। नेक्स्ट ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन जो है, ठीक है, ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन को हम बोलेंगे स्ट्रेप्टोमाइसिस ऑरिफिकन्स, ठीक है। तो यहाँ पे बोलेंगे तेरी साइकिल और मेरी एसटी, ठीक है, तेरी साइकिल, देखो टेट्रासाइक्लिन यानी तेरी साइकिल और मेरी, और मेरी से ऑरिफिकन्स, ऑरिफिशियंस, ठीक है, एस टी फॉर स्ट्रेप्टोमाइसिस, ठीक है, तेरी साइकिल और मेरी S T, S T for लाल बस हमारे इधर की, ठीक है, तो एस टी फॉर लाल बस हम बोलेंगे, तेरी, तेरी साइकिल, ठीक है, और मेरी, और मेरी एस टी, ठीक है, तो तेरी फॉर टेट्रासाइक्लिन, ठीक है, एस टी फॉर स्ट्रेप्टोमाइसिन, ठीक है, स्ट्रेप्टोमाइसिस, स्ट्रेप्टोमाइसिस ऑरिफिशियंस, ठीक है, चलो आपको याद हो गया, ठीक है। इसी में टेरामाइसिन भी याद कर सकते हो, ठीक है, टेरामाइसिन बोले तो मेरे टेरेस पे, मेरे टेरेस पे, तेरी, तेरी साइकिल टेरेस पे, ऐसा पूरा टेक, टेक, ट्रिक अगर बनाना है आपको तो तेरी साइकिल टेरेस पे और मेरी एस टी, तेरी साइकिल टेरेस पे और मेरी एस टी, ठीक है, तो तेरी साइकिल टेरेस पे टेरामाइसिन और मेरी S T, that is Streptomyces aerofaciens, ठीक है। एक बार फिर से ट्रिक को एनालाइज कर लेते हैं, फिर से रिवाइज कर लेते हैं क्या क्या पढ़ा हमने। हमने पूरे table के लिए सात antibiotics को याद किया। सात antibiotic को कैसे याद करना है, चल एरी, चल एरी पेन स्ट्राइप खेलेंगे या फिर घर जाएंगे, ठीक है, घर जाके बैठेंगे, ठीक है, या फिर हम बोलेंगे साइकिल चलाएंगे, टेरेस पे जाएंगे, ठीक है। चल एरी पेन स्ट्राइप खेलेंगे, घर जाएंगे, बैठेंगे या फिर टेरेस पे जाके साइकिल चलाएंगे, ठीक है, ये हो गया। इसको मराठी में कैसे बोले, चल एरी पेन स्ट्राइप खेळू, घरी जाऊन बसू बेसिट्रेसिन, या फिर सायकल चालवू, टेरेसवर जाऊन सायकल चालवू, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बोलेंगे इसी को हिंदी में, हिंदी में भी बोल दिया, मराठी में बोल दिया। अब हम नेक्स्ट हम बात करते हैं that is कि इसका ये वाली ट्रिक कैसे याद रखेंगे, तो क्लोरोफॉल चलवे वेंजुअली, क्लोरोमाइसिन चलवे वेंजुअली, स्ट्रेप्टोमाइसिस वेंजुअली, इरिथ्रो इरिथ्री इरिथ्रियस, ठीक है, Streptomyces erythreus, penicillin pen pen बोला था हमने, पेन पेन घरी, ठीक है, pen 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 carry, pen carry, ठीक है, तो pen pen carry, pen carry करेंगे हम, ठीक है, तो पेन हम कैरी करेंगे that is Penicillium chrysogenum. Chrysogenum आपको याद रखना है इंडस्ट्रियल लेवल पे यूज होता है, ठीक है। दूसरा स्ट्रेप्टोमाइसिन एस टी एस टी घरी ग्रीशियस, स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्रीशियस, ठीक है, घरी फॉर घेन, घरी पेन घरी, घरी पेन घरी, ठीक है, तो इसको याद कैसे करोगे, that is ग्रीसियोफुल्विन है तो ग्रीसियोफुल्वुलम, ग्रीसियोफुल्वुलम किसका, स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्रीसियोफुल्वुलम, ठीक है। नेक्स्ट बैसिट्रेसिन हम बोलेंगे तो बसली चीनी फॉर्मी, बैठ गई चीनी फॉर्मी, ठीक है, बस लाइकिनी फॉर्मिस, बैसिलस लाइकिनी फॉर्मिस, ठीक है। और लास्ट में साइकिल, तेरी साइकिल टेरेस पे यानी टेरामाइसिन, टेट्रासाइक्लिन, ठीक है, और मेरी एस टी यानी स्ट्रेप्टो, स्ट्रेप्टोमाइसिस ऑरिफिशियंस, ठीक है। तो ये हो गया आपका पूरा पूरा table याद। I hope ये table आपको याद हो जाएगा, ठीक है। दो तीन बार अगर घर पे प्रैक्टिस करोगे तो बहुत इजीली याद हो जाएगा। पेपर में आप बोर्ड में तक पूरा पूरा table सॉल्व करके आ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे ये video lecture जो है पूरे पूरे तरीके से खत्म हो जाता है। I hope ये video lecture पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ही हमारे वीडियोस के साथ बने रहिए, जिंदगी के मजे लेते रहिए। तब तक के लिए thank you very much.